रेल मंत्री प्यूश कोयल तीन दिवसी दोरे पर शिमला आए हैं। 210 करोड टन माल धोया है। मंत्री ने बताया कि हिमाचल में रेल बे के बिसार के लिए मोधी सरकार तितपर है। रोड रुपए हिमाचल परदेश की अलग अलग योश्राओं के लिए दिया गया है। गोयल ने कहा कि काल का हैरिटेज रेल बे लाइन की स्पीड बढ़ाने के लिए इस एतिहासिक ट्रैक की दोबारा एलाइनमेंट की जाएगी। इसका बजट स्विकृत कर दिया गया है। उन्हें बताया कि एतिहासिक रेल डिपों में सुधार के जाएगा और सारे के सारे डिपों को बदल दिये जाएंगे। नई डिजाइन बनाया जाएगा जिसमें खीडकियों के शीशे यहां की पहाड़ीं की खुबसूरती को निहारा जा सके। पठान कोट जोगिंदर नगर रेल के डिपे भी बदल दे जाएंगे। गोयल ने बताया कि पॉंटा साहिब को जगा धरी तक जोडने के लिए भी रेल बे लाइन बनाने के लिए सरवे किये जाएंगे। उन्हेंने कहा कि हिमाचल के विकास के लिए केंदर की मोधिब प्रदेश की जरहम ठाकुर की डबल इंजिन की सरकार में रेल बे भी अपना इंजिन जोड़के विकास को दोगुनी करेगा। उन्हें कहा कि ये सारे प्रजेक्ट 15 अगस्त 2022 तक पूरे करने का लक्षे है। जो इस देश में पर्याप मात्रा में बनते नहीं थे पीपी तो ना के बराबर थे उस सब पर हम सेल्फ सफिशन भी हो गए और आज एक्सपोर्ट कर रहे है निर्याद कर रहे है उसका इस सब करने में स्वभावित रूप से विद्यवर्ष बहुत ही मुश्किल दौर से ग माल गाड़ी से माल ढोया है 110 क्रोट टन और ये पिछले विद्यवर्ष 19-20 के पहली अप्रेल से 28 फरवरी 2020 तक जो आकड़ा था उसको पार कर गया है यानि जो विश्वर्ष रिकावरी की बात होती है कि देश की अर्थवस्ता तेजगती से पटड़ी पर आ रही है उसका सबसे बड़ा प्रबान आज खुश्खबरी मुझे शिम्ला में सुभे मिली तो मेरे से रहा नहीं गया मैंने क्या शुरुवात में मैं ये आप सब के समक्ष रखूँ मुझे अभी भी याद है कि आज से दो वर्ष पहले मैं काली माता के काली बाड़ी के दर्शन करके यहां से गया था और उसके बार चुना हुआ फिर एक बार आप सब ने चारो सांसत चुनके भारतिय जनता पार्टी के भेजे केंडर में और बड़ी बहुमत से मोदी जी की सरकार बनी और उसके बाद लगा था जो विकास के लिए काम चल रहे है उसका ये बहुत सुखत सुचदा मुझे जो आज मिले शिमला में मुझे लगा आप सब के समक्ष रखूँ पिछले वर्ष भी 28 फरवरी 2020 तक 110 क्रोड टन रेल विवस्ता ने मालगाडी के माध्यम से कैरी की थी और इस वर्ष कोविट महामारी के बावजूर लॉगडाउन में जो कमी हुई थी लगबक साथ क्रोड टन कम थे पहले तीन-चार महिने में उसको भी पूरा मे कर दिये और आज हम ऐसी स्थिति में कि पिछले वर्ष तक पहुंच गये मुझे लगते 31 मार्च आते आते पिछले वर्ष से जाड़ा लोडिंग भारतिय रेल कर रही करने जा रही है और इसी को हिमाचर के परिपेक्ष में देखें तो अब एक चंदीगर बद्दी जो ला रुपए का आवंठन किया गया है और मेरी मुख्यमंत्री जी से चर्चा बहुत सार्थक रूप से तीनों दिन चलिये परसों हम बेटे ते कल बेटे और आज सुपे बेटे तीन दोर में मैंने राजसरकार के साथ अलग-अलग विश्यों पे चर्चा की और माल गाड़ी ब पद्दी की लाइन बहुत आवश्यक थी हम दोनों ने तेकिया इसको और बल देंगे और आगे 200 करोड कम पड़े तो मैं उनको विश्वास देके जा रहा हूं कि मैं और सप्लिमेंटरी बजट में और आवंटरन करूंगा लेकिन इस लाइन को तेजगती से हम आगे बढ़ अधन इस बजट में किया गया है वैसे ओर हमाचल से प्याने वाली व्यवस्थाएं या हमाचल में बनने वाली डील के विवस्थाओं के लिए कैसे प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जी की सरकार संकल्पित है इसके में कुछ आखडों से आपको जानकारी देने देना चाहत दोजार नौ से चौदा के बीच जब केंगर में कॉंग्रेस की यूपीय की सरकार थी तब अउसतम हर वर्ष एकसो आठ क्रोड रुपए निवेश होता था इंफ्रास्ट्रक्चर या सेफ्टी वर्क्स में हिमाचल या हिमाचल से जुड़ी परियोजदाव में यानि 914 के बीच पांच वर्ष में मात्र पांच सो चालिस क्रोड रुपए पूरे पांच वर्ष को मिलाएं तो मात्र पांच सो चालिस क्रोड रुपए निवेश हुआ था नौजार चौदा से उनीस के बीच जब मान्या प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार इस प्रदेश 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 पेश करती थी तो हिमाचल प्रदेश के लिए इसको बढ़ाके 9,004 के 108 क्रोड प्रतिवर्ष को बढ़ाके एवरेज 280 क्रोड रुपए कर दिया गया 2014 से 19 के बीच यानि 1,400 क्रोड रुपए पांच वर्ष में हिमाचल से जुड़ेवी योजदाओं में रेलवे ने खर्चा किया लेकिन वो भी कम लगने के कारण आपको जानकी खुशी होगी कि 19-20 के बजट में भी 20-21 के बजट में भी ये लगातार इसमें वृद्धी होती गई और इस वर्ष के बजट में 21-22 का जो बजट अभी पहली फरवरी को पेश किया गया वित्तमंत्री जी द्वारा उसमें प्रदान मंती जी के दिशा निर्देश अनुसार 770 करोड रुपए हिमाचल प्रदेश की अलग-अलग योजनाओं के लिए दिया गया है किस प्रकार से ये सरकार हिमाचल प्रदेश के लिए प्रतिबाद है ये लग-बग कितना साथ गुना हो गया 108 से बढ़ा के 770 करोड 7 times बजट हिमाचल प्रदेश के लिए आवंटित किया गया है